ओके टियर स्टूडन्स चलो आज हम शुरू करते हैं इंपोर्टन्ट बोर्ड इग्जामिनेशन कुश्टिन्स जो चाप्टर वाइस हम कवर करेंगे यहाँ पर और इसमें रियल लंबस टॉपिक से मैं पहले कुश्टिन स्टार्ट करूंगे हर चाप्टर के 7-8 कुश्टिन हम लोग कवर करेंगे सब स्टूडन्स ने इन को ट्राइ करना है जिनको यह कोश्टिन लगता है कि उन्हें आता है वो यह कोश्टिन पहले खुल ट्राए करो उसके बाद अपना वेरिफाइन करना है तुम लोगों ने आंसर फ्रॉम दे वीडियो चिक है और जिनको यह जब नोग के तुम लोग कर लोगे, तो तुम लोग के 100% marks guaranteed विताएंगे, ठीक है, तो let us start with the questions now, So first question is, show that square of any positive integer is of the form 4m or 4m plus 1, तो हमें बताना है कि किसी positive integer, उसको फिर square भी करना हमने, तो हमने ऐसे start किया solution, let a be any positive integer, a को हमने को positive integer शुम करिया, such that a is equals to 2q plus r, ठीक है, then r की value क्या हो सकती है आँपर, where r is equals to 0 or 1, जैसे हम 2 से जब करते हैं आँपर, तो r की value 0 or 1 जैसे होगी, अब ये तो हमारा आगया हो, expression a के लिए, अब हमने first रखनी है value r की 0, r की value जब 0 रखती है, तो क्या हो गया, a is equals to 2q plus 0, that is क्या हो गया, a is equals to 2q, लेकिन question हमें कहता था, कि square था है इसका, तो अब हमने इसको फिर squaring both sides कर देया, squaring जो both sides लिखा तो ऐसे हो गया, so it becomes a square is equals to, ये कितना हो गया, 4q square, हमने दिखाना है इसको of the form 4m, तो यहां से मुझे 4 जो जो दिखो common लिखे रहा है, इस form से, और फिर लिखे रहा है, a square is equals to 4 into m, फिर यहां mention कर दिया, where m is equals to q square, ये जो हमारे आप गई, this is our first equation, clear, अब, अब हमने second लेना दिसमें, तो second कैसे हमने start करना है, तो हमने ऐसे लिखे, पहले आपकी value क्या रखिए हमने 0, अब आपकी value हम रख देंगे 1, जब आपकी value 1 रखी, तो बिल जाएगा a is equals to, 2q plus 1, इसके बार, फिर हमने क्योंकि question में square करना हो, तो हमने इसको square करना है, तो ऐसे लिखे है, a square is equals to, 2q plus 1, जैसे हमने a step किया, squaring both sides, अब, इस case में आगया a square, इसको a plus b whole square identity से करेगी, तो क्या क्या terms हागी, 4q square plus 4q plus 1, जैसे है, a square plus b square plus 2a b वाले formula से, तो, अब इन दोनों में, इन दोनों numbers में, सिरफ हमें 4 common लेना है, क्योंकि मुझे express करना है, इसको अब 4m plus 1 के फॉम में, तो 4 common लिया, तो इस is q square plus q and plus 1, तो यहां पे हम लिखते है, a square is 4 into m plus 1, यहां पे हमने लिख दिया, where m is equals to q square plus q, ठैक है, so this is the second equation, clear, अब यह जो first or second, दो equations चाह गे थी, इन दोनों से हमारा, conclude हुने एक last statement कर दिनी है, where, so from first and second, a square is 4m, और 4m plus 1, इसका मत्रब है, x square of any positive integer, इस पॉसितिव इंटिजर, clear, समझा गया, अब इसके बाद, जो next video बनेगा, उसमें मैं next important question, cover करूंगे, real numbers का, so keep watching the video, thank you, कर बर कर दो हैं, कर्याएंट कर दो,